आज के इस वीडियो में हम समझेंगे के डायनोमिटर टाईप इस्टुमेंट कैसे कम करणने। डायनोमिटर टाईप इस्टुमेंट DC एंड AC दोनों वूल्टच में ही गाँ करता है आपसे रिकोष्ट करता हूँ कि तो हमें इसके अंदर से कुछ देखने को मिलेगा, ठीक है, क्या क्या देखने को मिलेगा, एक पॉइंटर देखने को मिलेगा, एक स्केल देखने को मिलेगा, एक मुविंग कोईल देखने को मिलेगा, एक फिक्स कोईल हमें देखने को मिलेगा, यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए एक load का इस्तेबाल कर रहा हूं, load एक light है, यहाँ पर जो fixed coil है, वो fixed coil load के साथ series में connect होता है, यह fixed coil है, इसे हम current coil भी बोलते हैं, और यह जो pressure coil है या फिर potential coil है, यह parallel load के साथ connect रहता है, इस potential coil के साथ एक series में एक resistance connect रहता है, जो की current को limit करता है अब मैं आपको समझाने के लिए example के तोर पर मैं यहाँ पर 12V DC का supply दे रहा हूँ अब जैसे ही हम इस potential coil में supply देंगे तो क्या होगा इस potential coil के अंदर से एक current flow होगा और ओ current depend करेगा कि supply voltage कितना है और जो potential coil का total resistance कितना है उसके उपर ठीक है यहाँ पर देखो voltage constant है ठीक है और जो coil का जो resistance है potential coil का जो resistance है और उसके साथ जो series में जो resistance connect है उन दोनों को जोर कर जो total resistance होगा उसके उपर depend करेगा potential coil का current अब यहाँ पर voltage तो constant है और resistance भी यहाँ पर constant है तो potential coil के अंदर से जो current flow होगा ओ भी constant होगा एन हमें पताए है कि अगर कोई भी current किसी भी coil के अंदर से flow होता है तो उस serial में एक magnetic flux fight हो तो यहाँ पर reflex create होगा ओ भी constant होगा पर series coil में आ वाते है current coil में आ वाते है जो fixed coil fixed coil के अंदर से current flow होगा लेकिन ओ current कि किसके उपर depend कर गाया ओ current depend करेगा ओड उपर अगर हम लोट को बढ़ा देंगे तो क्या होगा जो करेंट कोईल है उसके अंदर से करेंट ज्यादा फ्लो होगा ठीक है अगर करेंट ज्यादा फ्लो होगा तो क्या होगा यह जो दो कोईल है इस दो कोईल के अंदर जो फ्लक्स प्रोपोर्शनल होता है करेंट के साथ अगर क कार्रेंट घड़ जाएगा तो हीं घड़ जाएगा यहां पर आदब और इसमें लगा है कारेंट काइंब कोई आथ से के अंदर जैसे ही हम किष्ज गरिंग को डाल दे थे तो क्या होता रहता है उसके अंदर एक टॉक लगता है जो कि हमने फ्लेविंग्स का लेफ्ट हैं रूल के उपर पड़ा था से मॉर्किंग पिंसिपल यहां पर होता है दोनों तरफ करेंट कोईल का फ्लक्स है और इसके बीच में हमने क्या कर दिया एक पोटेंशियल को रख दिया जिसके अंदर से करेंट फ्लो होगा तो क्या होगा इस पर एक behaviors लगे अभी यहां पर एक धु tej मनलों कोईंट्र अभी मिड्ल में करनेक्ट है क्योंकि यहां पर कशरेंट कोईल कभी फ्लक्स है और पुटेंशियल कवा विफ्लक्स है तो पॉइंटर यहां पर बीच में बिलुल ज्यादा क्रेट होगा तो क्या होगा यहां पर पोटेंशेल कोई है इसके उपर टॉर्क ज्यादा लगेगा जैसे ही टॉर्क ज्यादा लगेगा यह काटा बीच में से हटकर और बढ़ जाएगा मतलब आगे की तरफ चला जाएगा तो पॉइंटर जो है जितना लोड बढ़ है तो डाइनमोमीटर ऐसे ही काम करते है इसको वर्किंग पिंसिपल ही का एडवांटेज यह है यह लाइट इन वेट है लो पार कॉंजर्प्शन है यह बोथ ऐसी एंड डीसी दोनों के लिए यूज किया जाता है लेकिन डिसाडवांटेज है यह थोड़ा कि मैं आगे भी ऐसा वीडियो बढ़ाऊंगा और इस चैनल पर अप्लोट करूंगा